ये सबका साथ सबका विकास इस मंत्र की जीत है ये 140 करोड भार्तियों की जीत है भाई और बेनों मैं आज देश के चुनाव आयोग का भी अभिनंदन करूँगा चुनाव आयोग ने दुनिया का सबसे बड़ा चुनाव इतनी कुसलता के साथ संपन्द कराया करीब सो करोड मतदाता ग्यारा लाग पोलिंग स्टेशन देड़ करोड मतदान कर्मी 55 लाग वोटिंग मशिन है हर करमचारी ने इतनी प्रचंड गर्मी में अपने दाहित्व को बक्खुबी निभाया हमारे सुरक्षा कर्मियों ने अपने करतव्य भाव का शानदार परिचय दिया भारत के चुनाव प्रोसेस चुनाव की इस पूरे सिस्टिम और चुनाव प्रक्रिया की क्रेडिबिल पर हर भारतिय को गर्व है इस केल पर चुनाव का इस एफिशन्सी के साथ चुनाव का दुनिया में कहीं कोई उदाहरन नहीं है और मैं देश्वाच्यों को कहूंगा मैं इन्फ्लियंसर्स को कहूंगा मैं ओपिनियन मेकर्स को कहूंगा कि भारत की लोकतंत्र में यह चुनावी प्रक्रिया की ताकत है एफिशन्सी है यह अपने आप में बहुत बड़ा गवर्व का विश्य है भारत की पहचान को चार चान लगाने वाली बात है और ऐसे जो भी लोग हैं जो दुनिया में अपनी बात पहुँचा सकते हैं उन सबसे मैं आगर करूँगा कि भारत के लोकतंत्र के इस सामर्थ को विश्व के सामने बड़े गर्व के साथ हमने प्रस्तूत करना चाहिए इस बार भी भारत में जितने लोगों ने मतदान किया वो अनेक बड़े लोकतंत्रिक देशों की कूल आबादी से भी ज़्यादा है जम्मू कश्मीर के मतदाताओं ने इस चुनाव में रिकॉर्ड वोटिंग कर अभूत पुर्व उद्सा दिखाया है और दुनिया भर में भारत को ब्रदाम करने वाली जो ताकत हैं उनको आइना दिखा दिया है मैं देश के हर मतदाता को जनता जनार्दन को विजय के इस पावन पर्वपर आदर पुर्वक नमन करता हूं मैं देश बर के सभी दलों सभी उमिद्वारों का भी अभिनंदन करता हूं सभी की सक्रिय भागिदारी के बिना लोग तंत्र की ये विराठ सपलता संभव नहीं थी भाजपा के एंडिये के हर कारकरता साथी को भी मैं रदैस से धन्यवाद करता हूं साथियों इस चुनाव के इस जनादेश के कई पहलू है 1962 के बाद पहली बार कोई सरकार अपने दो कारकाल पूरे करने के बाद तीसरी बार वापस आई है राज्यों में जहां भी विदान सभागे चुना हुए बहां पर एंडिये को भव्यम विजय मिली है चाहे वो अरुनाचल प्रदेश हो आंदर प्रदेश हो उडिसा हो या फिर सिक्किम और इन राज्यों में कॉंग्रेस का सुपड़ा साफ हो गया है मेरे पास डिज्रेल तो नहीं है लेकिन साइद उनको जमानत बचाना भी मुश्किल हो गया होगा भाजपा उडिसा में सरकार बनाने जा रही है और लोग सबाज चुनाओं में भी उडिसा ने बहतरीन प्रदर्शन किया है ये पहली बार होगा जब महाप्रभु जगनात की धर्ति पर बीजेपी का मुख्य मंत्री होगा बीजेपी ने केरला में भी सीड जीती है हमारे केरल के कायर करताओं ने बहुत बलिदान दिये है कई पीडियों से वो संगर्भ भी करते रहें जन सामान्य की सेवा भी करते रहें और पीडियों से मैं सालों से नहीं कह रहा हूँ पीडियों से जिस खशन का इंतजार किया वो आज सफलता को चूमने लगी है तेलंगणा में हमारी संख्या दो गुणा हो गई है मद्दप्रदेश, गुजरात, चतिशगार, दिल्ली, उत्राखन, हिमाचल